कि नेक्स ट्रोपी क्या है टर्मिनल पोटेंशल डिफरेंस एंड इंटर्नल रेजिस्टेंस ये तीनों टम किसके लिए किसी सेल या बैट्री के लिए डिफाइन कि जाती है जैसे माल लोकि को इसके लिए इसके औुसे लेक्या है और एक वॉल्ट मेटर लगाके इसके क्रोस क्या लगा दिया हमने यत सब्सक्राइस एक वॉलट मेटर लगा दिया और वाल्ट मेटर की रीडिंग देख रहा एक वॉलट मेटर लगा है यह Germant उसको हम बोलते हैं अगर कोई भी सेल किसी सर्किट में कनेक्टड नहीं है मतलब उससे करेंट फ्लो नहीं हो रहा तो उसके एक रोज जो potential difference होगा दोनों terminals की बीच में उसी को हम क्या बोलते हैं यह माँ बोलते हैं तो अभी जो वाल्ट मेटर रिडिंग शो करेगा उसको हम क्या बोलेंगे यह माँ बोलेंगे जिसको हम capital के सिंबल से रिपर्जिन करते हैं एए मफ का फुल फोर्म होता है इधर लिएंज तरह मतलब क्या होगा इलेक्ट्रो ऑटिव ऑटीव को हम capital एक सिंबल से रिपरज़न करेंगे कि इम अम्निंग क्या है इलेक्ट्र मोटीफ फॉर्स नहीं है पोटेंशल दूर्स का दूसरा नाम है कोई भी सेल कोई भी सेल किसी बी सरकुट में करनेक्टेड नहीं है यानि कि उससे कोई भी करेंट फ्लो नहीं हो रहा होगा तो उस टाइम पे एक वोल्ट मीटर या कोई भी वोल्टेज को मेज़र करने वाला सोर्स अगर आप उसके क्रोस लगाओगे तो उस टाइम पे वह जो क्यों कर रहा होगा उसी को हम क्या डोलेंगे यह म मतलेंगे समझ में यह तो मार्केट सेत्क यह क्णल लिखी होती है कि यह 1.5 रूट का है या 12 वोल्ट का है यह में वह सना लिकहीत होती है अब मालो की सर्कुट को आपने यह सेल को आपने एक सर्कुट में कनेक्ट कर दिया यह कोई रजिस्टेंस है और इसके एक्रोस आपने इस सेल को कनेक्ट कर दिया अब क्या होगा इस सर्कुट में करेंट फ्लो होगा सेल से कुछ करेंट लिया जाएगा मालो आई करेंट कर देगा अब जैसे इस इस होता यह इस तरीके से वापस आएगा कि यह तो एस इलिक्टर्ड से लगा रखी है आपने जो då पर रखें उनका खुद का भी कुछ रिजिस्टेंस होगा तो उस KP से उसको हम इंटरनल जिस्टेंस पोलते हैं उसे इंटरनल रे पीजिस्टेंस की वज़े से ऐंडे करो जायेका कुछ वोल्टेज ही खुद आज जाएगा तरह स्वाल में कीतर किया थ estás इमफ के बराबर जैसे मालों यह 10 वोल्ट का सेल है तो 10 वोल्ट का इमफ यह प्रोडूस कर रहा है लेकिन जैसे इसको किसी सर्कृट में कनेक्ट किया गया तो हमने क्या देखा यह जो करन्ट है जब सेल के अंदर से पास होगा तो सेल के कंपॉनेंट्स की वजय से या इंटर्नल रेजिस्टेंट से कि होते से कुछ वोल्टेज द्रोप हो जाएगा कुछ वोल्टेज यह खुद क्या जाएगा तो जो वोल्टेज यह इस रेजिस्टेंस को मिल रहा होगा की देखो यहांपर फालों कि इसका जो इंटरनल रेजिस्टेंस है जैल का जो इंटरनल रीक्षी से आहां चुव geliyor स्मों आर जैसे यह करेंट इसमें स् Kontakt को यह ए कुछ ऑल्टेज़ करेगा ख्रीए सब करो वहीं पर खाना खाएंगे कि अगर सो लोगों का खाना बना है तोंसटो वह खुदी जीम तो बाहर के कितफल को मिलेगा खान सिर्फ 90 लोगों got सोगे 100 लोगों बचा कितनाamily लोगों खाना बाहर मिलने वाला है यह तो इस है उसको ने क्या नाम दे दिया लेकिन सेल के इंटरनल रेजिस्टेंस के वज़े से कुछ वोल्टेज यह खुदी खा जाएगा मैं खुदी इसने प्रोडूस किया खुदी खा गया थोड़ा सा तो जो खा गया यह वह कितना है आई इंटु स्मॉलार के बराबर है मोलार क्या यहां प इसमें से माइनस करना पड़ेगा तो यह वी है कितना वगाूगा ई- आई एंटु आर के बराबर होगा तो यह जो वी है इसी को हम बोलते हैं हैं टर्मिनल पॉटेंजल डिफ्रेंस क्मांजियोट को कूछ्ड impotiantus के मतलब यह होता है कि कोई कुछ वोल्टेज कंजूम हो जाएगा अंदर ही अंदर तो जितना उसको प्रेडूस करना चाहिए वोल्टेज उत्रा नहीं कर पाएगा उस वोल्टेज खुद खा गया इसलिए जो बचावा वोल्टेज हमको सर्कुट में मिल रहा होगा वस उसी को हम क्या बोलते हैं टर्मि माइनस करने से जो बचावा वी इसको क्या बोलेंगे इसे वी को हम बोलेंगे टर्मिनल सोटेंशल डिफरेंस क्या वोलेंगे इसको टर्मिनल सामज्च बात प्लियर एकदम किन किनगी चीजों बेंड करेगा अगर आपको पूछे तो तो सेल के इंटर्नल कम्पोनेंट्स करेगा जब आपको बनाते हो क्या मिक्रोड कर संदर इसके लावा उसके ऑνतर यूज किया जाते हैं इनका खुद का भी कुछ रिजिस्टेंगा अब यह किन-किन चीजों भी डिपेंड करेगा इंटरन रिजिस्टेंस तो नेचर ओप दे इलेक्ट्रोलाइट सॉलुशन जो उसमें यूज किया जा रहा है एंड नेचर ओप दे इलेक्ट्रोड यूज कर रहे हो वह कौन से मैटल की बनी है जो एलेक्ट्रोलाइट यूज किया गया उसके उपर डिपेंड करेगा फिर दूसरी बात जो इलेक्ट्रोड से उनको कितना दूर दूर रखा गया है सॉलुशन के अंदर जैसे कि सिंपल एक्जामपल देता हूं मालो की है कि यह कोई कंटेनर है जिसमें आपने कुछ एसिट भरावा जिसका हम इलेक्ट्रोलाइट सॉलूशन भी बोल सकते यहां पर और इसके अंदर दो इलेक्ट्रोड सापने डाल रखी है और दूसरी इलेक्ट्रोड यह है सबूश तो इसके अंदर इक्या है यह हो गई हमार अब जैसे आप सर्कीट में connect करोगे मतलब की यह अपना सेल सबोस करो सो आपने किस रेजिस्टेंस से connect कर दिया को टो यहां पर पॉश्टेव एक ब्लते एक नेगाटउरbold तो यह जो इलेक्ट्रोड है यह क्या करेगी एलेक्ट्रों को अपनी तरफ खीचेगी तो इसकी तरफ आएंगे जैसे इस तरीके से इस तरीके से पास होंगे इस इनको कुछ रेजिस्टेंस भी मिलेगा उसी को हम क्या बोल रहें इंटरनल रेजिस्टेंस बोल रहें तो इनकी बीच में दूर दूर रखोगे तो एक इलेक्ट्रोड से दूसरी पर पहुंचने के लिए तो उनको ज्यादा रखने में तो घंप राध जाएगा घंद रांदा शो होगे तो टीक्त के यह जित्व हैं इनका ऐरिया जञादा होगा उतना इसफी पहुंच जाएंगे सबुए लेक्रों को बहार निकलने के लिए एरिया करते उसका इरिया देखो कितना ज्यादा उता तो रहती है और दूसरी पिरए के तोकि उपर भी इंटर्ण पर इंटर्र मेंड करेंगे उसमें च्छोटा सा फॉमॉला और आपको बता रहा हूं कि यह जो करेंट कर सकते हो अगर आप लिख रहे हो अगर आप कर Александ पूरा इजिस्टेGU लेना पड़ेगा तो डिस्ट्रींज काउट कर प्रोटेजरने तोटल वोल्टेज कितना प्रोडूस किया था की ए आम पॉठव एबस Wah और दो रेजिस्टेंस है धेसं को करेंट मिला कथना दो रेजिस्टेंस पर से तो यह तरीका है करेंट को री पर जन करने का आई कोल टू ए बाइ कैपिटल आर प्लस स्मॉल आर लिग दो और दूसरा तरीका क्या है आई एक्वल्स टू टो जो वोल्टेज इस रेजिस्टेंस को मिल रहा है सिर्फ इसको इसी को देखो कितना वोल्टेज मिल रहा है इसको कर सकते हो दोनों फॉर्मलों से आंस से माएगा अगर आप एमफ की टर्मस में लिख रहे हो तो आपको हमेशा जो एक्स्टर्नल सर्कृट का रिजिस्टेंस है और इंटर्नल रिजिस्टेंस है दोनों को एड करके लिखना है और सिर्फ आप एक्स्टर्नल रिजिस्टेंस क , तो यह क्या है क्या है ऑट क्या है तब कर सकते हो तो जब भी कोई हो रहा हो गया सप्रिट में यूज तो यह бок्म यह बनेगी लेकिन पुल्टा भी वह सकते हैं वाले शार्ज करें ऑब चार्ज किया करना यहां पर माइनिस कीजिए प्लस का सिंबल आएगा फिर क्योंकि जब आप किसी सेल को चार्ज करते हो तो चार्ज करने के लिए उसको चार्ज करना है तो दस वोल्ट के सेल को चार्ज करने के लिए पांच वोल्ट का सेल तो नहीं लगाएंगे उसे ज्यादा वोल्टेज सोर्स उसके क्रोस लगा रखा होगा और उस कंडीशन में जो टर्मिनल पोटेंशल डिफ्रेंश होगा वह बराबर होगा इप्लस आई एंटू तब यह एक्वेशन बनेगी तो अगर बोले की चार्ट किया जा रहा है सेल को तब आपको यह रिलेशन लिखना है यहां पर वी यह इक्वेशन बनेगी यह कब लगानी एक्वेशन जब सेल को चार्ट किया जाएगा नॉर्मल कंडीशन में अगर कुछ नहीं बोला गया उत्ति का मतलब यह वाली कंडिशन यह सेल को हम एनर्जी सप्लाइब करने के लिए यूज करते हैं सर्किट में यानि कि वो डिस्चार्ज हो रहा होता है तो यह वाली एक्वेशन लगेगी और स्पेशली बोल दे कि चार्जिंग वाला केस है तो यह एक्वेशन लगा देना क्लियर मतलब टर्मिनल पोटेंशल डिफ्रेंस और आर का मतलब क्या है क्या एक्टर्नल रेजिस्टेंस इनकी टॉम्स में आपको किसी भी सेल के इंटर्नल रेजिस्टेंस को रिपरजेंट करना है तो कैसे रिपरजेंट करेंगे तो मैं एक सेल कर लेता हूं सबसक्रों यह अपना लिए एक अब यह जो शेल है इसको आपने एक रेजिस्टेंस Capital R के क्रोस कनेक्ट किया हुए एक रेजिस्टेंस आर खे-क्रोस कनेक्ट कर दिया जिससे सर्कुट में करंट फ्लो होगा उस करेंट को मैं आई नाम दे देता हूं तो इस तरीक़ी से सर्कुट में i current flow हो रहा होगा ठीक है यह वाले situation है हमको यह पता करना है कि जो इन्टर्नल रेजिस्टेंस है small r वो कितना होगा तो यह जो रेजिस्टेंस voltage कंजूम कर रहा होता है उसको हम v बोलते है यहां पर मैं ऐसा लिख सकता हूँ कि यहां पे यह जो current है circuit में वो बराबर होगा I equal to क्या होगा बोलो E upon capital R plus small r किसी भी electrical circuit में अगर आपको current calculate करना है तो आप यह formula यूज़ कर सकते हो इसके अलावा एक formula और है current को calculate करने का एक formula और है इसी circuit के अंदर यह जो resistance ही कि कितना voltage consume कर रहा है और resistance कितना है इसका आर तो I equal to V by R भी आप लिख सकते हो दोनों बात यह समझ में आगई तो चाहे इस से current calculate करो यह इस से calculate करो एक ही बात है अब आते हैं कि जब यह sales circuit में use किया जा रहा होगा तो इसके लिए एक equation हम लिख सकते हैं V equals to E minus I into smaller जो यह शो कर रही है कि सर्किट में यह जो external resistance है इसको जो potential difference मिलेगा जिसको हम terminal potential difference बोलते हैं वो बराबर होता है EMF minus voltage drop across the internal resistance यह equation हम जानते हैं यहाँ पर हमको E V और capital R की में small r को calculate करना है तो इस आई को हटाएंगे आई को हटाने का तरीका यह है देखो I equal to V by R लिख सकते हो यह उठा के इसमें पूट कर दो वी इक्वल स्टू क्या बन गया E minus V by R into smaller बन गया जो smaller वाली इसको उधर ले जाओ तो V by R into small r equal to इसको इधर ले आते हैं E minus V मुझे small r calculate करना है तो मैं क्या करूं V by R से दोनों साइड में divide कर दो तो इधर V by R से divide करोगे तो यह बन जाएगा कुछ ऐसा यह देखो आर उपर चला जाएगा तो आर तो मैंने उपर लिख दिया E minus V divided by आप चाहो तो इस भी से divide करके भी इसको लिख सकते हो तो यह बनेगा R into E upon V minus 1 ऐसा कुछ formula अपने पास आ गया तो यह काफी important formula है हम आगे भी हम इसको यूज करेंगे एक टोपिक हम आगे पढ़ेंगे potential meter उसमें भी इस formula को यूज किया जाएगा तो किसी भी सेल का जो internal resistance है उसको आप एम आफ terminal potential difference और external resistance आर की टांस में क्या बोल सकते हो स्मॉल र इक्वल टू capital R into E upon V minus 1 फिक है तो यह क्या है किसी भी सेल के internal resistance का formula आ गया जैसे एक सेल लो आप उस सेल के एक्रोस वोल्ट मेटर लगा के चेक करो वोल्ट मेटर तो किसी भी सेल का यह मफ पता करना है तो क्या करोगे बोलो एक्रोस बोल्ट मेटर लगा के चेक कर लोगे तो किसी कि रिडिंग आएगी अपने वोट मेंटर क्या करेगा इंप को तिर आप सर्कुट को उस किसी सर्कुट में किनेक्ट कर दो जिस्सें सेल में करेंट फ्लों तो उसके सेल में रहाँ होगा तर्मिनल पोटेंशल दोनों में improving इंबर आपको पूछा जए कि cmf और Deb Iam box तार्मिनल पोटेंचाल में बता सकते होता चलो एक एक करके डिस्कुस करते हैं इधर मैंने लिखा और इधर मै लिखा टर्मिनल पोटेंशन डिफ्रेंच चोनों में डिफ्रेंच क्या है बताऊ लिग हएं आधर elder तर्मिनल कि समझ में श्यादा होगा क्यूंकि इम्स किसको बोला गया है जब एंट्रनल रजिस्टंस पूस वोल्टेज खा जाता है तो जो पचाऊँच्छ फोल्टेज है उस ही को हम क्या होता है टर्मिनल पॉतेंशल डिफ्रेंश तो एक रिलेशन तो यह समझ में आ कि यह माफ हमेशा ज्यादा होगा टर्मिनल पोटेंशल डिफ्रेंस से पहला डिफ्रेंस समझ में आ गया अच्छा दूसरा डिफ्रेंस यह बता सकते हो कि जो यह वाफ है वो एक्स्टरनल सर्कृट के रिजिस्टेंस पर डिपेंड नहीं करेगा क्योंकि यह मफ क्या है मैग् को मैजर करते हो तो तो सर्क्षित को ओपन रखा जाते हैं एक डिफ्रेंस यह भी आप लिख सकते हो कि मेजर न करने के लिए सर्क्षित को लिए सिल से करने को कि दूस पर कर रहे हो आप क्षूज पर इसके सटर्कूट में रिजिस्टंस को इसमें करता किसी पेंड करता है क्या आपने उसका अपर हमें को बना गरेगा वह ऑल तो क्या हमने क्या है उसके हम ऐस पर问题 कर आगा कर रहा है क्या नहीं लेकिन टर्मिनल पोटेंशल डिपेंड करेगा कैसे यह देखो फॉर्मिला क्या होता टर्मिल पोटेंशल डिफेंश का वी इक्वल्स टू ए माइनस आई इंटो ओल यह होता है अब आप खुद बताओ कि यह जो फॉर्मिला है इसके अंदर यह क्या चीज आई करेंट करेंड करेगा एक्स्टर्नल सर्कुट के रिजिस्टेंश पर अगर आपकिसी भी सेल को को यह मालों कोई सेल है जिसका यह कुछ इंटर्नल इस को आपकिसी रिजिस्टेंश आर के करोस अप खुद बताओ अब आप ये देख सकते हों कि ये जो terminal potential difference ये इस current पे depend करेगा circuit में current इस external resistance पे depend करेगा अगर मैं इस resistance r को बढ़ा दूँगा तो सोचो क्या होगा circuit में current क्या हो जाएगा कम अगर circuit में current कम होगा तो e में से minus होने वाली जो value है वो कम हो जाएगी के बढ़ जाएगी यह आपने क्या कि जैसे मैंने सरकृट का रेजिस्टेन्स बढ़ाया इस तो यह wither BP एक्स्टरनल सरकृट के दिपैंड कर रही है क्या diver कर रहे है क्या भी इंक्रीज हो गया बढ़ गया ना इसका मत्रब एक्स्टरनल जो रेजिस्टेंस है सर्कृट में जो भी कनेक्ट करोगे उसकी उपर टनल पोटेंशल डिफेंट करेगा जब कि यह मफ डिपेंड कर रहा था क्या नहीं जी यह मफ डिपेंड नहीं करता तो किसी भी सेल का ज प्रिक्स रहेंगे यह इनको चेंज नहीं किया जा सकता है यह चैंज नहीं होता क्या चैंज होता है टर्मिनल पोटेंशल डिफेंट चैंज होता है और उसकी वजए से चाण में connect करोगे अना तो उसके एम अफ की वज़े से सर्कृट में current flow होगा जिसके वज़े से सेल के एक रोस या जो और भी Component circuit में connect होंगे उनके एक्रोस आपको कुछ टर्मिनल पोटेंशल डिफरेंस मिलेगा तो इम अफ क्या है mean cause or term Looking sir difference क्या है उसका इफेक्ट है न तो यह आप बता सकते हो कौण कौन सेूँ हसे बता है मैंने यह फो टैनल points यह फामहिशा जादा होता है ने यह जादा होता है कि-ई-े-म पो-क्या वहता है दूसरा बता है इंगा एक्सटरनल सर्कृथ के रिजिस्टेंश पर डिपेंड करेगा तीसरा डिफ्रेंस क्या बताया कि एमफ की जो वैल्यू है जब सेल बनाते हैं उसी टाइम पर फिक्स हो जाती उसके बाद में चेंज नहीं होती जब टर्मिल्ट के अकोरडिंग चेंज होता रहता है कि बता सकते हो कि एमफ को मैजर करते टाइम पर सेल को आपको ऑपन सरकेट रखना पड़ेगा और जो टर्मिल्ट पोटेंशल डिफ्रेंस है इसको मेजर करने के लिए किसी भी सेल के टर्मिनल पोटेंशल डिफ्रेंस को मेजर करने के लिए उसको सेल में कनेक्ट करना पड़ेगा मतलब प्लोज्ड सर्कुट रखना पड़ेगा आया समझ में क्लियर एकदम कोई भी डाउट है तो पूछ लो झाल झाल